हेलो फ्रेंड्स, मैं कुमकुम स्वागत करती हूँ आप सबका Ruchi Bhoj चैनल पर। आज मैं घर में बनाऊँगी पिज्जा Burger recipe, जो कि देखने से ही बहुत ही अच्छा लग रहा है और खाने की भी इच्छा हो रही है। तो चलिए शुरू करते हैं कि ये बना कैसे। तो इसे बनाने के लिए मैंने तेल गरम कर लिया है। यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच तेल लिया है और इसमें मैंने आधा चम्मच लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है। लहसुन को थोड़ा सा भून लेंगे। उसके बाद मैंने एक प्याज छोटा छोटा कट करके इसमें डाल दिया है। प्याज को भी थोड़ा सा भून लेंगे। ध्यान दीजिएगा कि इसमें सब्जियों को ज़्यादा भूनना नहीं है, यानी कि हमें रेड नहीं करना है। मेरा लहसुन थोड़ा सा ज़्यादा भुन गया था तो आप मत भुनिएगा इतना ज़्यादा। उसके बाद मैंने एक लाल मिर्च छोटा छोटा काट कर ऐड कर दिया है। इसी तरह से चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा प्याज को भून लेना है, डार्क ब्राउन नहीं करना है। अब सारे वेजिटेबल इसमें हम ऐड कर देंगे, जैसे कि शिमला मिर्च। शिमला मिर्च थोड़ा सा आधा कप से ज़्यादा था और आधा कप मैंने यहाँ पर गाजर छोटा छोटा काट कर ऐड कर लिया है। आधा कप बीन्स लिया है, बीन्स को भी मैंने बहुत ही छोटा छोटा कट कर लिया है। इसके बाद मैं लूँगी स्वीट कॉर्न या फिर फ्रोज़न कॉर्न आता है, उसे भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, उसे भी मैंने आधा कप लिया है। इसके बाद मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर जिसे छोटा छोटा काट कर इसमें मैं ऐड कर लूँगी। अब सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे ढक कर लगभग दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। सब्जियों को ज़्यादा नहीं पकाना है, इस बात का भी हमें ध्यान देना है। जब दो से तीन मिनट हो जाए तो इसका ढक्कन हटाकर स्वाद के अनुसार इसमें नमक ऐड कर देना है। नमक को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इस स्टेज पर मैं दो बड़े चम्मच पिज़्ज़ा सॉस इसमें ऐड करूँगी। पनीर मैंने मैग्नेट करके रखा था हल्दी और नमक से, इसे भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। यहाँ पर पनीर भी मैंने लगभग आधा कप लिया है। यहाँ पर एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स, एक छोटा चम्मच मैंने ऑरिगेनो ऐड किया है। आपके पास अगर पिज़्ज़ा सिजलिंग हो आप उसे भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब सबको मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी। अभी तक मैंने गैस को बंद नहीं किया है। सॉस डालने के बाद ज़्यादा देर तक इसे नहीं पकाना है। तब तक मैं जो बर्गर है उसमें मैं पिज़्ज़ा सॉस चारों तरफ स्प्रेड कर ले रही हूँ। अब थोड़ा सब्जियों पे भी ध्यान देते हैं। सब्जियां बनकर लगभग रेडी हो गई है तो मैंने एक बड़ा चम्मच टोमेटो केचप ऐड कर दिया है और आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर ऐड कर दिया है। इन सबको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद मैंने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है। बहुत ही अच्छे से बनकर हमारा ये फिलिंग तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं, देखने से ही बहुत ही सुंदर लग रहा है, कलरफुल लग रहा है। अब चलिए बर्गर के ऊपर मैं मेयोनीज लगा लेती हूँ और इसे भी अच्छे से स्प्रेड कर लेती हूँ।
मेयोनीज डालने के बाद जो मैंने फिलिंग तैयार की है, इसके ऊपर मैं रख दूँगी। अगर आप कम वेजिटेबल खाते हैं तो उसके अनुसार कम रखिएगा। अगर आपको ज़्यादा वेजिटेबल पसंद है तो इसे भर कर अच्छे से आप वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। तो मैंने तो बहुत ही अच्छे से वेजिटेबल इसमें डाले हैं। जितना ही आप वेजिटेबल डालिएगा उतना ही ये अच्छा लगेगा। तो बर्गर का जो ऊपर वाला लेयर होता है, दूसरा वाला, उससे मैं इसे ढक रही थी तो फिर मुझे याद आया कि इसमें और भी वेजिटेबल हम ऐड कर सकते हैं। तो मैंने स्लाइस भी रखना बंद कर दिया और मैंने इस, इसके बाद और भी वेजिटेबल इसमें फिल किया। और इसके बाद मैंने चीज़ स्लाइस को ऊपर इस तरह से रख दिया। अगर आपके पास मोज़रेला चीज़ हो तो और भी अच्छा है, आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद मैंने ऊपर की जो लेयर होती है बर्गर की, उससे मैंने इसे ढक दिया और इसके ऊपर भी मैंने चीज़ स्लाइस को इस तरह से रख दिया है। तो बर्गर के ऊपर इस तरह से चीज़ स्लाइस को रखने से ये और भी अट्रैक्टिव लगता है। इसके बाद मैंने इसके ऊपर, और जब मैं चीज़ स्लाइस को निकाल रही थी तो थोड़े से चीज़ टूट गए थे निकालते समय, तो इसके ऊपर मैंने उसे भी ऐड कर दिया है। इस तरह से देखिए रख दिया है, क्योंकि मेल्ट होने के बाद तो ये अच्छा ही लगने वाला है, तो रख देना ही ज़्यादा अच्छा है। इसके ऊपर मैंने चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो को अच्छे से स्प्रिंकल कर लिया है। इससे और भी इसकी खूबसूरती बढ़ जाती है, तो इसे भी आप करिएगा तो और भी अच्छा रहेगा। इसके बाद मैंने एक पैन गरम करके रखा है, उस पर मैं बटर लगाऊंगी अच्छे से। देखिए पैन गरम हो चुका है और गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है। बटर इस तरह से लगाकर सारे जित, जितने भी आपके पास पिज्जा बर्गर है, जैसे कि मैंने तो यहाँ पे चार ही बनाए हैं, तो चारों मेरा आराम से इसमें अट जा रहा है तवे के ऊपर। अब इसे घर का माइक्रोवेव तैयार कर लेना है। इसके ऊपर मैंने अभी काली मिर्च ऐड किया था, अगर आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और मुश्किल से सात से आठ मिनट के बाद देखिए इस तरह से पिज्जा बर्गर बनकर तैयार हो गया है। मैं आपको और अच्छे से दिखाती हूँ कितना अच्छा बना है। बहुत ही अट्रैक्टिव और बहुत ही खाने में बहुत ही टेस्टी। एक बार आप इस तरह से ज़रूर बनाइएगा पिज्जा बर्गर, आपको भी बहुत ही अच्छा लगेगा। तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें तो मुझे दो ही पिज्जा बर्गर दिख रहा है, तो जैसी पिज्जा बर्गर ये तैयार हुआ मेरे बच्चे लेकर चले गए खाने के लिए, उन्हें बहुत ही पसंद है। आपके भी बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। Thank you.